खबर मध्यप्रदेश के गौलियर से है जहां शहर के गोला मंदिर थानक शेत्र के कृषी उपजमंडी के पास बारदात की नियत से जमा हुआ बदमाशों को पकड़ने गई पुलिस पर फाइरिंग की इस घटना में पांच बदमाशों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है तीन बदमाश मौके से भाग निकले जबकि अन्यस साथियों के खिलाफ मुकद में दर्ज के गए है खास बात यह है कि आरोपियों में जिला भीतर बदमाश गोविन पंडित भी शामिल था पुलिस ने देर राद दिनेश गुर्जर और मुकतार खान को भी गिरफतार कर लिया है गोले के मंदिर पुलिस थाने में पदस्त एसाई राजिस बोदोरिया को मुकविर से सुचना प्राप्त हुई कि जिला भजर का जो आरोपी है गोविन पंडित वो अपने साथियों के साथ में कुछ अतियारों के साथ में मौजूद छेत्र में तो उक्त सुचनाबर थाने का जो स्टाप लेकर उसको घरावंदी कर पकड़ने का प्रयास किया और गोले के मंदर पुलिस द्वारा गोविन पंडित को अपने रासत में लिया उसके साथ ही होना जो है पुलिस के कपजया से चुड़ा कर और पुलिस के ऊपर जहान लेवा हमला करते हुए फाइरिंग कि और उसको थोड़ा कि चुड़ा के भागने लगे तो पुलिस जो पार्टी थी उन्होंने जो टूटल आग गोविन पंडित को मिला गए आठ लोग थे आठ में से पांच लोगों को पुलिस ने गरबतार कर लिया एरासत में लेकर गरबतार कर लिया बागी के तीन लोग को भाग गय थे गोविन पंडित वा अनन दो सातियों को गरबतार करने के लिए पार्टियां बेजी गई है और उनको जल्दी जल्दी गरबतार किया जाएगा